और इसको भी वैसे ही बनाना है जैसे हम लोगों ने पिछला चौथा नंबर का बनाया। चौथा नंबर का हम लोगों ने क्या किया था? सेम है, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का इस्तेमाल करना है और इस्तेमाल करके, प्रयोग करके हमें कोई भी जो धनात्मक पूर्णांक है, वहाँ चौथा नंबर में क्या किए थे? वर्ग किए थे ना, वर्ग। और यहाँ क्या करना है? घन करना है। वर्ग हम लोग जानते हैं, जैसे दो का वर्ग करेंगे यानी दो का स्क्वायर करेंगे, दो का वर्ग मतलब दो का स्क्वायर, तो दो, दो को दो से गुना करेंगे, है ना, दो दूनी चार हो गया। अगर हम तीन का वर्ग करेंगे तो तीन को तीन से गुना करना है, तीन तिया नौ, चार का वर्ग करेंगे तो चार को चार से गुना करना है ना, ये हो गया हम लोग का वर्ग। और घन क्या करना है? तीन बार गुना करना है। कितने बार? तीन को तीन बार। जैसे दो का घन बोलेंगे तो पावर तीन लगाएँगे, दो का घन मतलब तीन बार गुना करना है, है ना, कितने बार? तीन बार। कितना हो जाएगा ये? आठ हो जाएगा। दो दूनी चार, चार दूनी आठ हो गया, तो दो का घन हो गया आठ, दो का वर्ग चार, वही दो का घन आठ हो जाता है। अगर तीन का घन की बात करेंगे तो पावर तीन, घन बोलेंगे तो पावर तीन हो जाएगा, मतलब तीन गुना तीन गुना तीन, तो ये कितना हो जाएगा? तीन तिया नौ, नौ तिया सत्ताईस हो जाएगा, है ना। ये हो गया तीन का घन सत्ताईस, वही चार का अगर घन करेंगे तो मतलब तीन बार गुना करना है चार को, है ना, तो चार चौका सोलह, सोलह चौका चौसठ हो जाएगा, राइट। तो चौथा नंबर में हम लोगों ने क्या किया था? वर्ग किया था, इसमें क्या करना है? घन करना है, ठीक है। घन का मतलब उसको तीन बार गुना करना है, ठीक है। तो चलो वहां हम चौथा नंबर में हम लोगों ने किसी पूर्णांक का जो वर्ग था वो तीन एम या तीन एम जोड़ एक के रूप का था। अब यहाँ जो है हमें ये सिद्ध करना है कि जो किसी पूर्णांक, धनात्मक पूर्णांक का जो घन होता है वो या तो 9m के रूप का होता है या 9m जोड़ एक के रूप का होता है या फिर 9m जोड़ आठ के रूप का होता है। ये हमें करके दिखाना है, राइट, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। करना क्या है हमें? सबसे पहले लिखेंगे हल, ठीक, हल लिख लिया। कोई एक संख्या जिसको हम लोग मान ले लिखेंगे, माना कि ए, ठीक है, कोई धनात्मक पूर्णांक है, ये लंबा जाएगा, ठीक है, धनात्मक पूर्णांक है, क्योंकि काफी लंबा करना है, ज्यादा है, ये बी हम लोग का नौ है, इसलिए ये क्या हो जाएगा, थोड़ा सा लंबा हो जाएगा। चाहे तो शॉर्ट में भी करके छोड़ सकते हैं, लेकिन नहीं, इसको देखो आगे देखो कैसे समझ में आ रहा है। ए हम लोगों ने मान लिया, ए कोई धनात्मक पूर्णांक है तो बी भी मानना पड़ेगा। यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का इस्तेमाल, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका क्या होता है ये तो हम लोग जानते हैं, ये बी क्यू जोड़ आर, ये हमारा क्या है, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका है। और इसमें ए क्या है, भाजक है, सॉरी भाज्य है, ये भी भाज्य है, भाजक है, ये क्यू भागफल है और ये शेषफल है, है ना।
पुनः देख लो, भाग करते हैं हम लोग, बीच वाले को ए बोलते हैं, इधर वाले को बी और इधर वाले को की, और नीचे जो बच जाता है उसको हम लोग शेष बोल देते हैं, राइट। यही हमारा जो है यूक्लिड विभाजन प्रमेय क्या होता है। चेक करते हैं इसको और इसको गुना करेंगे, इसके साथ जोड़ देंगे, जोड़ने के बाद जो आएगा वो क्या आएगा, इसके बराबर आ जाएगा, ठीक है। चलो, तो हम लोगों ने ए मान लिया, अब तो बी भी मानना पड़ेगा। बी हम लोग का दिया हुआ यहाँ दिखाई पड़ रहा है 9m 9m जोड़ एक, 9m जोड़ आठ, तो इसको हम लोग बी मानेंगे, ठीक है, कोई दिक्कत, ये इसको हम लोग क्या मान लेंगे, बी मान लेंगे। तो लिखेंगे तथा बी बराबर नौ, बी बराबर हो गया नौ। अब जब बी हम लोग का नौ हो गया, मतलब भाजक नौ हो गया, तो शेषफल क्या क्या हो सकता है? अगर हम किसी संख्या को नौ से भाग करेंगे तो शेष क्या क्या बच सकता है? या तो शेषफल जीरो बच सकता है, या शेषफल एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, शेषफल आठ तक बच सकता है। आठ से ज्यादा यानी नौ नहीं बच सकता है। नौ से भाग करेंगे और शेषफल कभी नौ ऐसे छोड़ेंगे, भाई शेषफल मेरा नौ बच गया, ऐसा तो नहीं छोड़ेंगे ना। मतलब शेषफल या तो जीरो होगा या जीरो से बड़ा होगा, लेकिन हमेशा ही इससे छोटा हो जाएगा, है ना। तो चलो अब इसी को लिखना है, पुनः लिखेंगे इसको यूक्लिड विभाजन प्रमेय का से, इसको लिख लिया। लिखने के बाद हम क्या करेंगे, ए बराबर लिखेंगे। ए बराबर क्या हो जाएगा, बी, बी मेरा हम लोग का नौ लिए हैं, है ना, बी नौ, उसके बाद क्यू जोड़ आर, ठीक है, शेषफल ए बराबर बी क्यू जोड़ आर हो गया। अब ये जो आर है, ये जो शेषफल है, इसका कंडीशन क्या है कि ये जो शेषफल है नौ से क्या होगा, छोटा होगा, नौ से छोटा, नौ बड़ा और आर छोटा, शेषफल छोटा, ठीक है। और ये आर जो है ये जीरो से बड़ा होगा या बराबर होगा, शेषफल जीरो हो सकता है या जीरो से बड़ा, लेकिन हमेशा ही नौ से क्या हो जाएगा, वो छोटा हो जाएगा, ठीक है। अब हम देखेंगे, यहां लिखेंगे, यहां जैसे चौथा नंबर में बनाए थे ठीक उसी तरह से इसमें भी बनाना है। फर्क इतना रहेगा, वहां वर्ग किए थे, यहां हमें क्या करना है, घन करना है। यहां आर का संभावित मान। आर का संभावित मान क्या क्या हो सकता है? यानी शेषफल हमारा ज़ीरो हो सकता है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ। यानी हमें इतना स्टेप करना है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ स्टेप करना है, ठीक है। तो लिखेंगे यहाँ जब आर बराबर ज़ीरो हो जाए, आर बराबर क्या हो जाए? ज़ीरो हो जाए, तो ए बराबर क्या हो जाएगा? ए हमारा क्या हो जाएगा? नौ क्यू, नौ क्यू जोड़ आर ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है। इसको हम ना भी लिखेंगे तो चलेगा, जो ज़ीरो को अगर ना भी लिखेंगे तो चलेगा। यानी जब शेषफल ज़ीरो हो जाएगा तो ए क्या हो जाएगा? नौ क्यू हो जाएगा। क्या हो जाएगा? नौ क्यू हो जाएगा। मतलब हम नौ से किसी संख्या को भाग करेंगे, ए को भाग करेंगे नौ से, तो भागफल कुछ आएगा, और शेषफल अगर ज़ीरो आ जाए तो क्या हो जाएगा? ये ए बराबर क्या हो जाएगा? नौ गुना क्यू, नौ क्यू ही हो गया। चाहे तो हम इसमें बैठा के देख सकते हैं, ठीक है। चलो अब इसको क्या करना है हमें? घन करना है। क्या करना है? घन। जैसे चौथा में वर्ग किए थे, इसमें क्या करना है? घन करना है। लिख लेंगे, या इसको चाहे तो आप यहां भी लिख सकते हो, यहीं रहने दो इसको। घन करेंगे, घन, घन का मतलब पावर तीन, तो इसका घन करेंगे तो इसको भी घन करेंगे, कर सकते हैं, कोई दिक्कत? चलो अच्छा, इसको ऐसे लिख सकते हैं हम, पावर नौ, तीन का मतलब तीन बार, तो कै ठो नौ है? तीन ठो नौ है। कितना ठो? तीन ठो नौ है। तो हम क्या करेंगे, एक ठो नौ को रहने देंगे, एक ठो नौ को रहने देंगे। अब कै ठो नौ बच गया? दो ठो, उन दोनों नौ को गुना कर दो तो नौ नमा इक्यासी हो गया, ये हो गया इक्यासी। यहां दो ठो नौ और यहाँ एक ठो, तो दो, दो यहाँ और एक ये, तीन ठो नौ हो गया, जो कि यहाँ तीन ठो नौ है भी, और क्यू कै ठो है? तीन ठो है, तो यहाँ क्यू को पर क्यू कर देंगे। दिखाई पड़ रहा है ना, क्यू पर क्यू कर दिए, ठीक है। ये पॉइंट का मतलब गुना, ये मत समझना कि ये पॉइंट है, दशमलव है, ठीक है, गुना है नौ गुना इक्यासी क्यू क्यू, ठीक। अब यहां ध्यान दो, ये हमारा नौ और इसको हम एम बोल देंगे, इक्यासी क्यू क्यू को क्या बोल देंगे? एम बोल देंगे, इसको ऐसे बोलेंगे। ये हमारा नौ और ये पूरा हमारा एम हो गया। कोई दिक्कत?
अब इसको ब्रैकेट में यहाँ लिख सकते हो कि m क्या है भाई? M हमारा इक्यासी क्यूब क्यूब है, ये हमारा m है। तो हम जब इस a क्या है मेरा? कोई धनात्मक पूर्णांक है। जब हमने इस धनात्मक पूर्णांक का घन किया, क्या किया? घन किया, इस a का घन किया तो क्या हो गया ये? 9m के रूप में हो गया। हमें दिखाना था कि ये घन जो है 9m के रूप का होता है। पहला हम लोग का 9m के रूप में आ गया। अब आगे बढ़ना है। जब r हमारा क्या हो जाए, r हमारा एक हो जाए, शेषफल क्या हो जाए, एक हो जाए, तब a बराबर क्या हो जाएगा? A बराबर क्या हो जाएगा? थोड़ा इसको सजा के लिखेंगे अच्छा से, बराबर को सामने लिखेंगे तो ज्यादा अच्छा लगेगा देखने में ना। A बराबर क्या हो जाएगा? नौ क्यू, नौ क्यू जोर जोर आर, आर मेरा एक, तो यहाँ एक लिखेंगे। ठीक है, पुनः हमें इसका क्या करना है? घन करना है। चलो घन करते हैं, लिखेंगे या घन करेंगे यानी ए क्यूब करेंगे, तो क्या हो जाएगा? इस पूरे पर क्या हो जाएगा? क्यूब हो जाएगा। इस पूरे पर क्या लगा देंगे? पावर तीन लगा देंगे, क्यूब हो गया। इसका भी वो क्यूब और इसका भी क्यूब। ठीक है, अब हम इसको आगे बढ़ाएँगे। यहां देखो, अब ध्यान दो, नौ क्यू जोड़ एक, तो इसको हम ए बोल देंगे और इसको बी, तो ए जोड़ बी पर होल क्यूब है। ये एक सूत्र का अप्लाई करो, पता होगा सूत्र क्या होता है? ए जोड़ बी पर होल क्यूब क्या होता है? ये ए क्यूब होता है जोड़ तीन ए स्क्वायर बी जोड़ तीन ए बी स्क्वायर जोड़ बी क्यूब, यही होता है, याद होगा। तो हम क्या करेंगे, इसी को अप्लाई करेंगे, बस करना कुछ नहीं है। ए क्यूब, ए मेरा नौ क्यूब है तो नौ क्यूब पर क्यूब कर देंगे, जोड़ लगाएँगे, है ना। उसके बाद तीन, तीन ए स्क्वायर, ए मेरा है नौ क्यूब, यानी नौ क्यूब पर स्क्वायर हो जाएगा। फिर गुना करेंगे बी से, बी मेरा एक है, जोड़ लिखेंगे, यहाँ जोड़ है तो यहाँ जोड़ लिखेंगे, तीन ए बी स्क्वायर, तीन लिखेंगे, ये तीन कहां से आ रहा है? ये सूत्र से आ रहा है ना। उसके बाद ए लिखेंगे, ए मेरा नौ क्यू है तो यहाँ नौ क्यू, पुनः हम यहाँ गुना करेंगे किसके साथ? बी स्क्वायर के साथ। बी मेरा कितना है? एक है, तो यहाँ एक पर स्क्वायर करेंगे। पुनः यहाँ जोड़ है तो यहाँ लिखेंगे जोड़ बी क्यू, बी मेरा एक है तो यहाँ एक पर क्यूब लिखेंगे।
आ रही है समझ में? अब देखो ध्यान से, पुनः इसको ध्यान में रखना, चूंकि हमें नौ को लेना है, नौ को कॉमन में लेना है, इसीलिए ध्यान में रखना है नौ जहां जहां भी रहे तो नौ वहां से हम लोग निकालने का कोशिश करेंगे, ठीक है। अब देखो यहां इसको हम लोग यहां जिस तरह से लिखे थे उसी तरह से लिख सकते हैं। यहाँ तीन ठो नौ है, एक ठो नौ को बाहर करें क्योंकि नौ को कॉमन में लेना है। अब यहाँ दो ठो नौ बच गया यानी इक्यासी, नौ गुना नौ करेंगे तो कितना हो जाएगा इक्यासी क्यूब, और ये क्यूब हो गया। पुनः यहां ध्यान दो, यहाँ दो ठो नौ है, एक ठो नौ को पहले ले लो। अब यहाँ एक ठो नौ बच गया, तो यहाँ ऊपर में पावर दो का मतलब दो ठो है, तो दो ठो नौ में से एक ठो नौ को इधर ले लिया, एक ठो नौ यहाँ बच गया, तो ये ठो नौ और इस तीन को गुना करो, नौ तिया सत्ताईस गुना एक सत्ताईस ही हो गया। अब यहाँ ध्यान दो, ये क्यू है ना, क्यू पर क्या है स्क्वायर है, तो वो क्यू पर स्क्वायर रह जाएगा। क्लियर। अब हम क्या करें, एक से इससे तो गुना कर दिए, क्या किए, यहाँ दो ठो नौ था, एक ठो नौ बाहर कर लिए, एक ठो नौ बच गया, उस नौ को हम इस तीन के साथ गुना किए, नौ तिया सत्ताईस, और इस एक को गुना किए, सत्ताईस का सत्ताईस हो गया। ये क्यू पर स्क्वायर है तो क्यू पर स्क्वायर रहने दिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहां देखो, यहां ध्यान दो, यहां नौ है तो नौ याद रहे, जहां जहां नौ है नौ को हम लेने का प्रयास करेंगे, तो नौ को हम इस साइड में कर दिए। अब क्या हो गया, यहाँ नौ खत्म, अब ये तीन और एक बच गया, तीन का तीन हो गया, और ये क्यूब हो गया तो क्यूब हो गया। उसके बाद ये जोड़ एक पर पावर तीन का मतलब तीन बार गुना करना है एक को, तो एक गुना एक, एक, फिर गुना एक करेंगे, एक ही होगा, यानी ये एक हो गया। अब इसको ध्यान दो, अब इसमें हम देखेंगे यहां भी नौ है, यहां भी नौ है, यहां भी नौ है, है ना। इसको इधर लिख लेते हैं, इसको इसके नीचे कर लेना, ठीक है, इसके नीचे में यहां नौ है, नौ को हमने क्या कर लिया, कॉमन ले लिया, नौ को ले लिया तो बचा क्या, इक्यासी क्यू क्यूब जोड़, इसका नौ हमने ले लिया, बचा क्या सत्ताईस क्यू स्क्वायर, यहां लिखेंगे सत्ताईस क्यू स्क्वायर। उसके बाद ये जोड़ है, यहां जोड़, इस नौ को हमने बाहर निकाल लिया, बाहर निकाल लिया तो बचा यहाँ तीन क्यू, तीन क्यू, और किसी से तो नौ ले नहीं रहे, इसमें इसमें तो नौ है नहीं, तो हम क्या करेंगे, बस यहां तक ब्रैकेट लगा देंगे। उसके बाद ये जोड़, ये एक है एक, ठीक है। अब ध्यान दो, क्योंकि इसको अगर फिर आगे बढ़ाएँगे तो क्या हो जाएगा, ये नौ गुना एक करेंगे तो नौ गुना इतना हो जाएगा, नौ गुना इतना हो गया, ठीक है। अब हम क्या करें, इस पूरे को m बोल दो, ये नौ और ये पूरा जो है ना इसको हम m बोल देंगे, और ये जोड़ एक, नौ m जोड़ एक हो गया। इसको ब्रैकेट में यहाँ लिख सकते हो, इधर में इस तरह से ब्रैकेट में लिख लोगे कि m बराबर कितना है ये, ये इक्यासी क्यू क्यू जोड़ सत्ताईस क्यू स्क्वायर जोड़ तीन क्यू, यह हमारा नौ एम जोड़ एक के रूप का हो गया। चलो पहले यहां से लेकर यहां तक उतार लो, ठीक है। आगे चूंकि और बड़ा होने वाला है तो और लिखना है, अभी शेषफल एक तक ही किए हैं, आगे और करना है, ठीक है। आठ तक कर देंगे, छोड़ देंगे। वैसे एग्जाम में नहीं आने वाला है, फिर भी समझ लेंगे। आ भी जाएगा तो क्या दिक्कत है, बना लेना है भाई, ठीक है। वीडियो को रोके उतार लो, फिर आगे बढ़ रहे हैं, मिटा दे रहे हैं। जब आर दो हो जाए, शेषफल क्या हो जाए, दो हो जाए, तो ए बराबर क्या हो जाएगा, नौ क्यू जोड़ दो हो जाएगा, यही होगा। पुनः हम क्या करेंगे, इसका घन करेंगे, मतलब ए पर पावर तीन करेंगे तो इसका भी घन हो जाएगा, नौ क्यू जोड़ दो पर पावर तीन हो जाएगा। इसको आगे बढ़ाएंगे तो ये क्या हो जाएगा, ए जोड़ बी पर होल क्यूब के रूप में आ गया। इसको फिर हम वही करेंगे, ए क्यूब, यानी ए मेरा नौ क्यू है तो नौ क्यू पर होल क्यूब जोड़ तीन ए स्क्वायर, ए मेरा तीन नौ क्यू है, नौ क्यू पर स्क्वायर गुना बी, बी मेरा दो है तो यहाँ दो लिखेंगे, ठीक है। पुनः जोड़ तीन ए, ए मेरा नौ क्यू, उसके बाद बी स्क्वायर, बी मेरा दो है तो दो पर स्क्वायर हो गया, जोड़ बी क्यूब, बी मेरा दो है तो दो पर क्यूब हो गया। कोई दिक्कत? अब यहां ध्यान दो, वही सूत्र अप्लाई किए, ए क्यूब जोड़ तीन ए स्क्वायर जोड़ बी जोड़ तीन ए बी स्क्वायर जोड़ बी क्यूब हो गया, सूत्र अप्लाई कर दिए। अब देखो फिर ध्यान में रखना है कि हमें नौ को तो बाहर करना है, तीन ठो नौ है, एक ठो नौ ले लिया, दो ठो नौ बच गया, यानी इक्यासी क्यूब पर क्यूब जोड़, यहां से नौ को हम निकाल लेंगे, दो ठो नौ है, एक ठो नौ ले लिया, एक ठो नौ बच गया, उस एक ठो नौ को हम इससे गुना करें तो नौ तिया सत्ताईस हो गया और सत्ताईस दूनी चौवन हो गया, चौवन क्यूब पर ये स्क्वायर है तो स्क्वायर, ठीक है। उसके बाद यहाँ नौ है, नौ को हम बाहर कर देंगे, उसके बाद बच गया यहाँ देखो दो ठो दो है, दो दूनी चार और चार तिया बारह क्यू हो गया। उसके बाद इधर देखो दो ठो तीन ठो दो है तो तीन ठो दो को गुना करेंगे तो दो दूनी चार, चार दूनी आठ हो जाएगा। अब ध्यान दो, यहां भी नौ, यहां भी नौ, यहां भी नौ, नौ को ले लो कॉमन, बच गया क्या, इक्यासी क्यू क्यूब जोड़ चौवन क्यू स्क्वायर जोड़िए बारह क्यू और इधर जोड़ आठ। ये देखो ये नौ और ये पूरा हमारा हो गया एम और ये जोड़ आठ। पहले आया था 9m के रूप में, दूसरी बार आया 9m जोड़ एक के रूप में, अभी जो तीसरा बार किए 9m जोड़ आठ के रूप में आएगा। इसी रूप में होता है, यह हमें सिद्ध करना है और उसी रूप में सिद्ध हो रहा है। पुनः हम क्या करेंगे, m इधर ब्रैकेट में ऐसे लिख करके m बराबर लिख लेंगे इक्यासी क्यू क्यू जोड़ चौवन क्यू स्क्वायर जोड़ बारह क्यू। ठीक है, ये हो गया। जब शेषफल दो हो तो ये हुआ। पुनः हम करेंगे जब शेषफल यानी कि r बराबर तीन हो जाए तो a बराबर क्या हो जाएगा, वही नौ क्यू जो शेष, शेष मेरा तीन बचेगा तो तीन लिखेंगे। पुनः हम क्या करेंगे, इसको घन करेंगे, इसको भी क्या करेंगे हम इधर भी घन करेंगे। इसको आप लोग कर सकते हो फटाफट से, चाहे तो इसको पूरा को कर सकते हो, नहीं कर सकते हो फिर भी देख लो, मैं बना दे रहा हूँ। कर सकते हो तो ठीक है, अगर नहीं कर सकते तो यहाँ से देख करके आप लोग लिख सकते हो ना। तो ए क्यूब यानी नौ क्यूब पर होल क्यूब जोड़ तीन ए स्क्वायर, ए मेरा नौ क्यू है तो इस पर स्क्वायर गुना बी, बी मेरा तीन है, जोड़। पुनः हम यहाँ लेंगे तीन गुना ए, ए मेरा नौ क्यू है, बी स्क्वायर, बी मेरा तीन है तो तीन पर स्क्वायर हो गया, जोड़ बी पर क्यूब, बी मेरा तीन है तो तीन पर क्यूब हो गया। कोई दिक्कत? अब हमें इसको क्या करना है, यहां देखो क्या करेंगे, ये हो गया एक ठो नौ बाहर कर देंगे, दो ठो नौ बच गया, नौ नौ इक्यासी, ठीक है, यहां से एक ठो नौ बाहर कर देंगे, उसके बाद ये बच गया एक ठो नौ बच गया, यहाँ एक ठो नौ बचा, ठीक है, और इस तीन को और इस तीन को करेंगे गुना तो नौ हो गया और नौ नमा इक्यासी हो गया।
ठीक है, या इसको ऐसे भी कर सकते हैं, तीन तिया नौ, नौ लिख लिया, नौ तो बाहर करना था, नौ बाहर आ गया। उसके बाद ये दो ठो नौ है तो नौ नौ इक्यासी, क्यू स्क्वायर है तो क्यू स्क्वायर छोड़ दिया। पुनः देखो यहाँ नौ है, नौ को हम यहाँ क्या कर देंगे, बाहर कर देंगे। यहाँ भी नौ है ना, तीन तिया नौ, दो ठो तीन है तो तीन तिया नौ हो गया। एक ठो नौ हमने बाहर कर लिया तो बच गया क्या, नौ तिया सत्ताईस, यानी ये हो गया सत्ताईस क्यूब। उसके बाद यहाँ देखो ध्यान से, यहाँ क्या है, यहाँ जो है एक तीन ठो तीन है, तीन ठो तीन है, तीन ठो तीन है ना, तीन गुना तीन गुना तीन है। इस दोनों तीन को गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा और एक ठो तीन बच जाएगा। हम इसको ऐसे लिख सकते हैं नौ गुना तीन, नौ गुना तीन लिख सकते हैं, सत्ताईस है तो नौ तीन सत्ताईस हो गया। ठीक है, अब देखो यहां से ध्यान दो, इसमें भी नौ है, इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी है, तो नौ को हम सबका कॉमन में ले लेंगे, बच जाएगा क्या, इक्कीस इक्यासी क्यूब क्यूब जोड़ ये इक्यासी क्यूब स्क्वायर जोड़ यह क्या दो क्यूब बचा था क्या, हम्म, नौ तिया सत्ताईस ना होगा जी, सत्ताईस क्यूब है ना, सत्ताईस क्यूब। उसके बाद ये इसका नौ को बाहर कर लिया तो यहाँ बच गया तीन, है ना। अब देखो ध्यान से, ये नौ, नौ और ये पूरा गुना हो रहा है, है ना, तो हम क्या करेंगे, ये नौ और इस पूरे को हम बोल देंगे एम, क्या बोलेंगे, एम बोल देंगे। ठीक है, राइट। तो अब क्या हो गया, ये हम यहाँ यहाँ लिख सकते हैं ब्रैकेट लेकर के एम बराबर क्या हो जाएगा,
इस पूरे को लिख लो। इक्यासी क्यू क्यू जोड़ इक्यासी क्यू स्क्वायर जोड़ सत्ताईस क्यू जोड़ तीन। ये।
हमारा एम हो गया। ये 9m जोड़ आठ के रूप का हो गया, ये 9m के रूप का हो गया। ठीक है, यहाँ तक क्लियर। अब हम लोग आगे बढ़ेंगे, उतार लो इसको। जब शेषफल हमारा तीन तक तो कर लिए, शेषफल हमारा चार बच जाएगा, तो ए बराबर हो जाएगा नौ क्यू जोड़ चार। हम पुनः इसका घन करेंगे तो हो जाएगा ये नौ क्यू जोड़ चार पर होल क्यूब। इसको आगे बढ़ाएंगे, नौ क्यू पर होल क्यूब जोड़ तीन ए स्क्वायर, ए मेरा नौ क्यू है, इस नौ क्यू पर स्क्वायर, उसके बाद गुना बी, बी मेरा चार जोड़ तीन ए, ए जोड़ बी, बी स्क्वायर, बी मेरा चार तो चार पर स्क्वायर जोड़ बी क्यूब यानी चार पर क्यूब।
पुनः आगे बढ़ेंगे, इसका एक ठो नौ बाहर किया, इधर बच गया इक्यासी क्यू क्यू, इसका एक ठो नौ बाहर कर लिए। अब यहाँ ध्यान दो, चार तिया बारह और एक ठो नौ बचा यहाँ, बारह नमा एक सौ आठ, है ना? तो ये क्यू पर स्क्वायर हो गया। जोड़ यहाँ देखो, इस नौ को हम बाहर कर लेंगे तो बच गया यहाँ चार चौका सोलह, सोलह तिया अड़तालीस, सोलह तिया ये अड़तालीस हो गया, अड़तालीस क्यू। उसके बाद यहाँ ध्यान दो, चार चौका सोलह, सोलह चौका चौसठ हो गया ना। देखो ये यहाँ क्या हो गया, ये चौसठ हो गया ना, ये हमारा क्या हो गया, चौसठ हो गया। अच्छा इस चौसठ को हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, नौ का पहाड़ा में नौ नौ सात है तिरसठ होता है, तिरसठ और एक अगर कर देंगे तो कोई दिक्कत है, ऐसे अगर करें नौ सात तिरसठ और एक, चार पर क्यूब का मतलब होता है चौसठ, चार पर क्यूब का मतलब चार गुना चार गुना चार, तो चार चौका सोलह, सोलह चौका चौसठ, चौसठ हो गया। अब इस चौसठ को हम लोग तिरसठ जोड़ एक लिख सकते हैं ना, तो ये हो गया चौसठ। उस चौसठ को हमने तिरसठ जोड़ एक लिख लिया। क्यों लिखा कि नौ का पहाड़ा में तिरसठ आता है, नौ का पहाड़ा में तिरसठ आता है, मतलब इस तिरसठ में नौ है, इसमें भी नौ है, इसमें भी नौ है और इसमें भी नौ है, तो नौ को हम लोग कॉमन ले सकते हैं, ठीक है। चलो अब हम क्या करेंगे, सभी का नौ को बाहर कर लेंगे। इसका नौ बाहर, ये बच गया इक्यासी क्यू क्यूब, ये बच गया एक सौ आठ क्यू पर स्क्वायर, ये बच गया अड़तालीस क्यू। और देखो नौ का पहाड़ा पढ़ो, कई बार में तिरसठ आएगा, सात बार। तिरसठ से हमने नौ को बाहर किया तो बच गया सात, नौ सात तिरसठ हो गया, और इधर जोर एक। अब देखो ये क्या हो गया, ये नौ और इस पूरे को हम एम बोलेंगे और इधर में एक आ गया। इसको भी ब्रैकेट में हम इधर लिख सकते हैं एम बराबर कितना है भाई, एक क्या,
इक्यासी क्यू क्यू जोड़ एक सौ आठ क्यू स्क्वायर जोड़ अड़तालीस क्यू जोड़ सात।
क्लियर। अब पुनः हम जब शेषफल हमारा पाँच हो जाए तो ए बराबर कितना हो जाएगा, नौ क्यू जोड़ पाँच। पुनः जब हम इसका घन करेंगे तो ये नौ क्यू जोड़ पाँच पर ये क्यूब हो जाएगा। अब मैं सिर नहीं उठाऊंगा, फटाफट से बना के दिखाऊंगा, ठीक है। आगे बढ़ा के ये वही हो जाएगा नौ क्यू पर होल क्यूब जोड़ तीन लिखेंगे, ए स्क्वायर लिखेंगे, ए मेरा नौ क्यू है, नौ क्यू पर स्क्वायर गुना बी जोड़ तीन ए, ए मेरा नौ क्यू, बी स्क्वायर, बी मेरा पाँच तो पाँच पर स्क्वायर जोड़ बी पर क्यूब, बी मेरा पाँच है तो पाँच पर क्यूब हो गया, राइट।
अब देखो यहाँ ध्यान से, ठीक उसी तरह से हम देखेंगे यहाँ नौ, उसके बाद इक्यासी क्यू क्यूब जोड़, यहाँ से हम नौ निकालेंगे। उसके बाद देखो यहाँ एक ठो नौ बच गया, ठीक है, तो पाँच गुना तीन, पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह नमा, पंद्रह नमा कितना कितना होता है, पंद्रह नमा एक सौ पैंतीस, है ना, पंद्रह नमा एक सौ पैंतीस हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद ये क्यू पर स्क्वायर जोड़, यहाँ से नौ निकाल लेंगे तो यहाँ पाँच पाँच है पच्चीस, दो ठो पाँच है, पाँच पर स्क्वायर का मतलब दो ठो पाँच, पाँच पाँच है पच्चीस, पच्चीस तिया पचहत्तर, इस नौ को हमने निकाल लिया, इधर बच गया पचहत्तर क्यूब। और उसके बाद यहाँ देखो ध्यान से, पाँच पाँच है पच्चीस, पच्चीस पाँच है एक सौ पच्चीस है, यहाँ यहाँ कितना है एक सौ पच्चीस है, ठीक है, ये हमारा हो गया एक सौ पच्चीस। नौ का पहाड़ा में एक सौ पच्चीस को काटो, एक सौ पच्चीस को नौ का पहाड़ा में काटो, तो नौ का नौ हो जाएगा, तीन और ये पाँच, नौ दूना अठारह, नौ तिया सत्ताईस, नौ तिया सत्ताईस हो गया, ठीक है, तो बच गया क्या, पंद्रह में से सात चला गया आठ, यानी क्या हो जाएगा ये? तेरह नौ एक सौ सत्रह, तेरह का पहाड़ा नौ बार पढ़ेंगे, तेरह नौ एक सौ सत्रह, यानी यहाँ एक सौ पच्चीस को हम लोग एक सौ सत्रह जोड़ आठ लिख सकते हैं, है ना। एक स्टेप को छुप खत्म कर देते हैं, वही कर लोगे, यानी ये जो हो गया 125 के जगह हम लोग 117 जोड़ आठ लिख सकते हैं। 117 में 8 जोड़े तो 125 हो गया, क्लियर। ये दोनों मिलके 125 हो गया। 117 क्यों लिखा, नौ का पहाड़ा में ये होता है ना, तेरह नमा एक सौ सत्रह, मतलब यहाँ भी नौ, यहाँ भी नौ, यहाँ भी नौ, यहाँ भी नौ, तो इन सब का नौ को हम लोग बाहर कर सकते हैं। चलो आगे देखो, नौ का सबको हम ले लेंगे, यहाँ बच
इक्यासी क्यू क्यूब जोड़ एक सौ पैंतीस क्यू क्यू स्क्वायर जोड़ पचहत्तर क्यू जोड़
यहाँ से हम नौ निकालेंगे तो बच जाएगा क्या, यहाँ तेरह बच जाएगा, तेरह, और इधर जोड़ आठ, नौ और इसको गुना करेंगे ये हो गया, नौ और इसको गुना करेंगे ये हो जाएगा, नौ और इसको गुना करेंगे ये हो गया, और नौ और तेरह को गुना करेंगे एक सौ सत्रह हो जाएगा। क्लियर। जिसका जिसका नौ था सबका हमने नौ को बाहर कर लिया। अब बच गया क्या, अब देखो ध्यान से, इस पूरे को हम एम बोल देंगे और इसको जोड़ आठ है तो जोड़ आठ, देखो नौ एम जोड़ एक, नौ एम जोड़ आठ के रूप का आ गया, आया ना। ठीक उस इसको भी हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, यहाँ ब्रैकेट करके m बराबर ये जो है पूरा को लिख लो।
इक्यासी क्यू क्यू जोड़ एक सौ पैंतीस क्यू स्क्वायर जोड़ पचहत्तर क्यू जोड़ तेरह।
इतना हम लोगों ने इसको लिख लिया, राइट। अब आगे बढ़ते हैं। जब शेषफल छह बचेगा तब क्या होगा? उतार लो, वीडियो रोक के उतार लो। जब शेषफल हमारा छह बचे, आर छह, तो ए बराबर क्या हो जाएगा? नौ क्यू जोड़ छह। पुनः हम इसका क्या करेंगे? घन करेंगे, तो इसका भी घन करेंगे। अब क्या हो जाएगा? नौ क्यू पर क्यूब जोड़ तीन ए स्क्वायर यानी नौ क्यू पर स्क्वायर गुना बी जोड़ तीन गुना ए गुना बी स्क्वायर यानी छः पर स्क्वायर जोड़ बी क्यूब यानी छः पर क्यूब। पुनः आगे बढ़ाएंगे इसको, कितना हो जाएगा? एक ठो नौ बाहर, इक्यासी क्यू क्यू हो गया। एक ठो नौ को हम बाहर कर लेंगे, इसका नौ बाहर, एक ठो नौ बच गया तो नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस गुना छः करोगे ना, सत्ताईस गुना छः करोगे तो क्या हो जाएगा? सात छः का बयालीस का दो, हाथ में रहा चार, छः दूना आठ, छः दूना बारह, बारह चार सोलह, यानी एक सौ बासठ क्यू स्क्वायर। ठीक है, अब आगे करेंगे, यहाँ से नौ को हम बाहर कर देंगे। ठीक है, उसके बाद यहाँ देखो, यहाँ दो ठो छः है। ठीक है, छः छः छत्तीस, छत्तीस गुना तीन करोगे तो कितना हो जाएगा? छत्तीस तिया छः तिया अठारह, तीन तिया नौ और एक दस, एक सौ आठ क्यूब जोड़। उसके बाद यहाँ देखो तीन ठो छः है, तो तीन ठो छः को गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा? छः छः छत्तीस और छत्तीस गुना छः करेंगे कितना हो जाएगा? छः छः छत्तीस का छः, हाथ में रहा तीन, छः अठारह तीन इक्कीस, दो सौ सोलह हो गया। कितना हो गया? दो सौ सोलह हो गया ना। अच्छा, अब ये तो हो गया दो सौ सोलह, ठीक है ना। इस दो सौ सोलह में नौ है, नौ से भाग करके देखो, ठीक है, दो सौ सोलह को तो नौ का नौ दूनी नौ दूनी अठारह हो जाएगा, कितना हो जाएगा? तीन नौ चौका छत्तीस, कट गया ना पूरा। यानी 216 में 9 और 24 है, तो हम इसमें भी 9 है, इसमें भी 9 है, इसमें भी 9, इसमें भी 9, सभी का 9 को हम क्या कर लेंगे? चोरी कर लेंगे, चोरी नहीं करेंगे भाई, साइड कर देंगे। ठीक है, 216 में क्या क्या है? 9 और 24 है। ठीक है, तो हम देखो इसको ऐसे करते हैं, फिर 9 को बाहर, इक्यासी क्यू क्यूब जोड़ ये एक सौ बासठ क्यू स्क्वायर, एक सौ आठ क्यू जोड़, इस 216 में कितना है? 24 है, है ना। 24 और 9 को गुना करेंगे तो 216 आ जाएगा। ठीक है, अब ये क्या हो गया? ये 9 और ये पूरा मेरा हो गया m।
राइट, समझ में आया? मेरे ख्याल से समझ में आ रहा होगा ना। तो अब हम इसको फिर ब्रैकेट में लिख सकते हैं ऐसे, यहां से ब्रैकेट कर दोगे, m बराबर इस पूरे को लिख लो,
इक्यासी क्यू क्यूब जोड़ एक सौ बासठ क्यू स्क्वायर जोड़ एक सौ आठ क्यू जोड़ चौबीस।
पुनः जब शेषफल यानी कि r हमारा सात हो जाए, शेषफल क्या बचे, सात हो जाए, तो a क्या हो जाएगा, नौ क्यू जोड़ सात हो जाएगा। हम फिर इसका घन करेंगे तो क्या हो जाएगा, नौ क्यू जोड़ सात पर होल क्यूब, तोड़ेंगे इसका होल को तो ये हो जाएगा क्यूब तीन ए स्क्वायर गुना बी जोड़ तीन ए बी स्क्वायर जोड़ बी क्यूब, इतना हो गया। आगे करेंगे इसका, एक तो नौ बाहर, ये इक्यासी क्यू क्यूब, इसका नौ को हम बाहर कर लेंगे। अब कितना हो जाएगा ये, सत्या इक्कीस, एक ठो नौ बच गया, यानी इक्कीस का पहाड़ा नौ, नौ बार पढ़ो तो कितना हो जाएगा, नौ, नौ दूनी अट्ठारह, एक सौ नवासी हो गया, एक सौ नवासी ये क्यूब क्यूब हो गया, दो ठो है तो है ना। आगे बढ़ेंगे, इसका नौ हम बाहर कर लेंगे तो बच जाएगा क्या, सात सात उनपचास, उनपचास गुना तीन करोगे तो उनपचास गुना तीन करोगे तो कितना, नौ तिया सत्ताईस, बच गया दो, चार तिया बारह दो चौदह, एक सौ सैतालीस हो गया ना, एक सौ सैतालीस क्यू। ठीक है, आगे देखेंगे इसको, तीन ठो सात है तो कितना हो जाएगा, सात सात उनपचास, ठीक है, उनपचास गुना सात करोगे तो कितना हो जाएगा, नौ सात तिरसठ, बच गया छः, बच गया छः, सात चौका अट्ठाईस, अट्ठाईस छः, आठ छः चौदह, चौंतीस, है ना, तीन सौ तैतालीस हो गया। ये हो गया हमारा तीन सौ तैतालीस। देखो तीन सौ तैतालीस को हमें तोड़ना है, क्या करना है, तोड़ना है, किससे भाग देना, नौ से भाग करो पहले, तीन सौ तैतालीस को नौ से भाग करो, कितना, तीन सौ तैतालीस को नौ तिया सत्ताईस, तीन बार में सत्ताईस, सात तीन, नौ सात है तिरसठ, नौ आठ बहत्तर, नौ आठ है बहत्तर, शेषफल एक बच गया। ठीक है, यानी 343 को हम लोग अगर बोले 342 जोड़ एक बोलेंगे तो कोई दिक्कत है। इस 342 में 9 और 8 है, 9 और 8, 9 और 38 को गुना करेंगे तो हो जाएगा 342। उस 342 में जब हम एक को जोड़ेंगे तो हो जाएगा 343। ठीक है, कोई दिक्कत आ रही है समझ में? 343 है, 343 को हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, 342 जोड़ एक लिख सकते हैं। लिख लिया 342 इसलिए लिखा क्योंकि नौका पहाड़ा में 342 आता है। जब हम नौका पहाड़ा 38 बार पढ़ेंगे, कितनी बार? 38 बार पढ़ेंगे तो 342 आ जाएगा। मतलब इसमें भी 9, इसमें भी 9, इसमें भी 9 और इसमें भी 9 हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, इसको इस 9 को ले लेंगे, इक्यासी क्यू क्यूब एक सौ नवासी क्यू स्क्वायर एक सौ सैतालीस क्यू जोड़ इस 342 में क्या है, 38 है, तो हम यहाँ लिखेंगे 38 जोड़ जोड़ ये एक। ठीक है, अब इसको मिटा देते हैं। आया समझ में? 343 आया, उसको तोड़ने के लिए हम लोगों ने क्या किया, 9 से भाग किया, 9 से भाग किया, जो शेष बचा उस शेष को हम इधर जोड़ दिए, तो इतना को जोड़ेंगे तो इतना बराबर आ जाएगा। ठीक है, चलो अब हम क्या करेंगे, इस 9 को लिखेंगे और इस पूरे को m बोलेंगे, m और ये जोड़ एक, इस पूरे को हम m माना तो ठीक उसी तरह से इधर भी लिख लेंगे m बराबर क्या क्या हो,
इक्यासी क्यू क्यू जोड़ एक सौ नवासी क्यू स्क्वायर जोड़ एक सौ सैंतालीस क्यू जोड़ अड़तीस।
ठीक है, ये 9m, ये 9m जोड़ एक के रूप का हो गया। एक और क्लियर करना है, उसके बाद लास्ट में लिख करके इसका काम को खत्म कर देंगे। ठीक है, बोल बोल के मैं भी थक गया। चलो इसको फटाफट से उतार लो रोक करके। जब हमारा r का मान 8 हो जाए, शेषफल क्या हो जाए, 8 हो जाए, शेष हमारा 8 हो जाए तो a क्या हो जाएगा, 9 क्यू जोड़ 8 हो जाएगा। पुनः जब हम इसका क्या करेंगे, घन करेंगे तो ये हो जाएगा इस तरह से। फिर इसको आगे बढ़ाएंगे तो ये कुछ हो जाएगा इस तरह से, तीन नौ के ऊपर स्क्वायर, उसके बाद आठ जोड़ तीन नौ क्यू गुना आठ पर स्क्वायर जोड़ आठ पर पावर तीन, बी पर होल क्यूब। इसको आगे बढ़ाएंगे, ये नौ हो जाएगा, इक्यासी क्यू क्यू हो गया, इसका नौ को हम बाहर कर लेंगे। अब देखो नौ आठ बहत्तर हो गया, बहत्तर तिया, बहत्तर को हम तीन से गुना करेंगे, तीन दूनी छः, सत्या इक्कीस, दो सौ सोलह हो गया, दो सौ सोलह ये क्यू पर स्क्वायर हो गया। जोड़ यहाँ से हम नौ को बाहर कर लेंगे, उसके बाद ये आठ पर स्क्वायर है यानी आठ आठ चौंसठ, चौंसठ को तीन से गुना करेंगे, चौंसठ गुना तीन से गुना करेंगे तो चार तिया बारह हो गया, छह तिया अठारह एक उन्नीस हो गया, एक सौ बिरानवे, एक सौ बिरानवे ये क्यू। उसके बाद देखो यहाँ आठ का क्यूब का क्यूब क्या हो जाता है? पाँच सौ बारह हो जाता है। तीन ठो आठ को गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा वो? पाँच सौ बारह हो जाएगा। अब हम पुनः क्या करेंगे, चूँकि नौ को बाहर करना है तो यहाँ हम क्या करेंगे, नौ से इसको भाग करेंगे पाँच सौ बारह को। ठीक है, कितना हो जाएगा? नौ चौक छत्तीस, नौ पाँच पैंतालीस, नौ छः चौवन, नौ छः चौवन हो जाता है तो नौ पाँच पैंतालीस, ग्यारह में से पाँच गया छः और ये दो, नौ सात है तिरसठ, सात बार पढ़ेंगे तो तिरसठ हो जाएगा, छह बार पढ़ेंगे नौ छः के चौवन, यानी बारह में से चार चला गया आठ, शेषफल आठ बच गया क्या, यानी पाँच सौ बारह है तो पाँच सौ बारह में से आठ घटा दो कितना बच जाएगा, पाँच सौ चार, है ना। यानी पाँच सौ बारह को हम लोग इस पाँच सौ बारह को क्या लिख सकते हैं, पाँच सौ चार जोड़ आठ लिख सकते हैं। पाँच सौ बारह को आठ का घन आया मेरा पाँच सौ बारह, उस 512 को हम लोग 504 जोड़ आठ लिख सकते हैं। 504 क्यों लिखा, क्योंकि 504 नौ का पहाड़ा में आ जाता है। नौ का पहाड़ा जब हम लोग छप्पन बार पढ़ेंगे तो 504 आ जाएगा, उस 504 में हम आठ जोड़ देंगे तो 512 हो गया। क्लियर। अब ये नौ यहाँ भी हो गया, नौ यहाँ भी, नौ यहाँ भी, नौ यहाँ भी, तो नौ हम लोग यहाँ से आसानी से ले सकते हैं। नौ को ले लिया, इक्यासी क्यूब, उसके बाद ये दो सौ सोलह क्यू स्क्वायर, एक सौ बिरानवे क्यू, पाँच सौ चार है, पाँच सौ चार में से नौ को निकाला, इस पाँच सौ चार में से नौ को निकाला तो बचा क्या, छप्पन, है ना। यहाँ लिखेंगे छप्पन और ये जोड़ आठ। अब यहाँ ध्यान दो, अब हम यहाँ अगर देखेंगे तो ये नौ और ये पूरा एम जोड़ ये आठ, उसी तरह से यहाँ भी हम लिख लेंगे एम बराबर
क्या हो गया भाई? इक्यासी क्यू क्यू जोड़ दो सौ सोलह क्यू स्क्वायर जोड़ एक सौ बिरानवे क्यू जोड़ छप्पन।
इतना हम लोग लिख लेंगे। अब नीचे लिख लेना है। इन पूरा चीज को देखने से हमें पता चला कि जितना भी हम बार हम लोगों ने किया, या तो वो नौ एम के रूप में आया, या फिर नौ एम जोड़ एक के रूप में आया, या फिर नौ एम जोड़ आठ के रूप का आया। बस इन्हीं के रूप का आया, बाकी किसी रूप में नहीं आया। ठीक है, तो हम लिखेंगे यहाँ जिस तरह से चौथा में लिखे थे ठीक उसी तरह से इसमें भी लिखेंगे। स्पष्ट है, अतः स्पष्ट, नहीं स्पष्ट कहाँ जी, हाँ स्पष्ट है किसी धनात्मक पूर्णांक का घन 9m, 9m जोड़ एक या 9m जोड़ आठ के रूप का होता है। ठीक है, आशा करते हैं आप लोग को समझ में आया होगा। मैं भी थक गया इसको बनाते बनाते, बोलते बोलते, राइट। चलो इस तरह से प्रश्नावली एक दशमलव एक का सभी क्वेश्चनों को खत्म कर दिया। अब हम लोग आगे बढ़ेंगे फिर उदाहरण की ओर, उदाहरण कंप्लीट करेंगे, फिर उसके बाद हम लोग एक दशमलव दो कंप्लीट करेंगे।